नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका इस यूट्यूब चैनल पे। परीक्षा पर लागू नहीं है आचार संहिता, फिर भी तिथि अटकी। बात है TGT/PGT परीक्षा का मामला। तो खबर पढ़ लेते हैं। लोकसभा चुनाव की आचार संहिता लागू होने के बाद भर्ती संस्थाएँ भले ही नए विज्ञापन जारी न कर सकें, लेकिन पूर्व में जारी विज्ञापनों के तहत परीक्षाएँ कराई जा सकती हैं। इसके बावजूद शिक्षा सेवा चयन आयोग सहायक अध्यापक टीजीटी और प्रवक्ता पीजीटी परीक्षा पर निर्णय नहीं ले पा रहा है। तेरह लाख से अधिक अभ्यर्थियों को परीक्षा तिथि घोषित होने का इंतजार है। नए आयोग में सभी बारह सदस्यों की नियुक्ति की जा चुकी है और कार्यकारी अध्यक्ष की तैनाती भी की जा चुकी है। आयोग की पहली बैठक भी हो चुकी है। अभ्यर्थियों को उम्मीद थी कि आयोग की पहली बैठक में परीक्षा तिथि पर कोई निर्णय होगा, लेकिन बैठक में तिथि पर कोई फैसला नहीं हो सका। परीक्षा तिथि अब चुनाव के बाद ही घोषित होने की उम्मीद है। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड ने TGT/PGT के चार हज़ार एक सौ तिरसठ पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन जारी किया था। इन पदों पर भर्ती के लिए अगस्त दो हज़ार बाईस में आवेदन की प्रक्रिया भी पूरी हो गई, लेकिन परीक्षा तिथि घोषित नहीं की गई है। उस वक्त तय हुआ था कि चयन बोर्ड को नए शिक्षा सेवा चयन आयोग में समाहित किया जाएगा और नए आयोग के माध्यम से परीक्षाएँ कराई जाएँगी। इस भर्ती के लिए तेरह लाख से अधिक अभ्यर्थियों ने आवेदन किए हैं। आवेदन के बाद उन्हें शिक्षा, शिक्षा चयन आयोग के गठन के लिए तकरीबन डेढ़ साल इंतजार करना पड़ा। अब आयोग का गठन हुआ तो अभ्यर्थियों को लगा कि अब परीक्षा तिथि घोषित कर दी जाएगी। आयोग की पहली बैठक भी हो गई, लेकिन परीक्षा तिथि के मामले में अभ्यर्थियों को फिलहाल राहत नहीं मिल पाई, मिल सकी है। अध्यक्ष पद पर अब तक स्थायी नियुक्ति भी नहीं हो सकी है। लोकसभा चुनाव की आचार संहिता लागू होने के कारण यह नियुक्ति भी फंस गई है। स्थायी अध्यक्ष की नियुक्ति के लिए अब चुनाव पूरा होने का इंतजार है। ऐसे में अभ्यर्थियों को पुरानी भर्ती की परीक्षा तिथि घोषित होने और नई भर्ती के लिए विज्ञापन जारी होने का अभी इंतजार और करना पड़ेगा। तो सीधी सीधी बात है, देखिए आप एक बात मान के चलिएगा कि जब भी चुनाव का समय आ जाता है तो चीज़ें क्यों फंस जाती हैं, उसके पीछे कुछ कारण हैं। क्योंकि देखिए अधिकारी उतने ही हैं, उन्हीं अधिकारियों से चुनाव भी होना है, उन्हीं कर्मचारियों से चुनाव होना है, उन्हीं अधिकारी और कर्मचारियों से सारे काम भी होने हैं। क्योंकि चुनाव एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें हर वर्ग, चाहे वो ग्रुप डी हो और चाहे वो ग्रुप ए हो, मतलब डीएम हो चाहे सचिव हो या उससे भी ऊपर की अगर हम किसी पोस्ट की बात करें, तो वो सब चुनाव में किसी न किसी, कहीं ना कहीं किसी चीज़ में वो सम्मिलित होते हैं। तो चुनाव एक इतनी बड़ी प्रक्रिया है और लोकसभा का चुनाव ऐसा चुनाव होता है जो कि बहुत महत्वपूर्ण होता है, जिसके चलते सारे कर्मचारी और अधिकारी इन्हीं चीज़ों में लग जाते हैं। जिसको देखते हुए साफ है कि इस वक्त तो भर्ती फ़िलहाल अभी नहीं आएगी, चुनाव हो जाएगा, उसके बाद फिर से जब सारे अधिकारी अपने कामों से फ्री होकर जब वापस अपने नॉर्मल डेली रूटीन में जब आएंगे, तब जाकर कहीं भर्ती की सुगबुगाहट हो पाएगी।
अब सबसे बड़ा सवाल ये है कि जो चार हज़ार लगभग जो पद हैं, क्या इसकी भर्ती अलग होगी? जो नई भर्ती की बात चल रही है क्या वो अलग होगी, या फिर एक ही भर्ती में सभी को जोड़ा जाएगा? अभी जो जितनी भी चीज़ें हैं देखिए अभी सब फंसी हुई हैं और सुनने में जैसा आ रहा है कि पीजीटी में भी इंटरव्यू हटा सकते हैं या क्या कर सकते हैं, या फिर टीजीटी में इंटरव्यू ला सकते हैं। अभी फ़िलहाल सब चीज़ें जो हैं वो केवल चर्चाओं में हैं, इन पर अभी कुछ फाइनल कहना बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है, इम्पॉसिबल काम है। इसलिए फ़िलहाल अभी आप सभी इंतज़ार करिए, जो भी आप कार्य कर रहे हैं उसमें लगे रहिए। जैसे ही कोई अपडेट आएगा वो आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए और अगर आपको लगता है कि भाई मेहनत हो रही है, कंटेंट सही मिल रहा है, तो लाइक करा करिए और अपने मित्रों तक भी ज़रूर शेयर किया करिए। लास्ट तक वीडियो देखिए, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।